ये शेर बूला जरूर हुआ है पर सिकार करना नहीं भूला दोस्तो स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होगे दोस्तों 28 तारीक को खेले गए वर्ल्ड कप 2019 के अभ्यास मैच में टीम इंडिया ने बंगला देश पर 95 रनों से सांदार जीत दर्ज की है दोस्तों आपको बता दे कि टॉस हार कर बल्लेबाजी करने उत्री टीम इंडिया की शुरुआत खराब रही और दूसरे ओबर की पांचमी एगेन पर भारत के सलामी बल्लेबाज शिकर दवन मात एक रन बनाकर पवेलिन लोट गए शिकर दवन के आउट होने के बाद मैदान पर आए बिराट कोली ने रोहिट सर्मा के साथ पारी को संबहलने की कोशिस की पर जल्द ही 19 रनों पर रोहित में अपना विकिट कवा दिया रोहित की आउट होने के बाद मैजान पर आये केल राहूल, विराट और राहूल के वीच में 33 रनों की सालदारी के बाद भार्टिय कफ़्टान विराट भी अपने 45 रनों के विजी स्कोर पर आउट हो गए, इसके बाद विजय संकर भी कुछ खास नहीं कर पाए और मातर धो देशिक गेंवाजी की जमकर पुटाई थी, जहां केल राहूल रें 99 गेंडों पर 12,4 शक्तों की मदद से 108 रन बनाए, वहीं दूसरी और अपनी IPL फॉर्म बरकरार रखते हुए, मैनेजिंग खौनी ने 178 गेंडों में 8,4 शक्तों की मदद से 113 रनों की जवदरस्त पार में खेल लिए, इसी के चल्पे भार्तिय टीम बंगलादेश के सामें 360 रनों का विशार लच्छ रखने में काम्याब रहे, लच्छ का पीचा करने उत्री, बंगलादेश की टीम 49.3 ओबर में मात्र 2400 रन पर ही धेर हो गई, गेंडवाजी में जस्परित गुमरा को दो, को तीन, योजवेंद चैनल को तीन, और जड़े जाने, दो विकेट लिए, दोस्तों आपको ये जानकारी कैसे लगी, क्या इस बार टीम इंडिया वर्ल्ड कब जीत के लाएगी, जरूर बताएं नीचे कमेंट बॉक्स में, और आपने अभी तक हमाज चैनल को सब्क्राइ कीजिए, वीडियो को भी लाइक कीजिए, मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब से के लिए, गिल देन, बाए!